अनंत रूप ते अनंत गुणांदा मालिक सादकां दी द्रिष्टीच जिस जिस धंगनाल प्रगट होया सादक लोगां ने उसे उसे धंगनाल उस पर्मशक्ती दे गीत गाय उदी उस्तती कीती चुंके वो हर पल हर छिन नमा है और अनेका रूप ने इस वास्ते परीपूर्ण प्रमात्मा दे अनेका नाम पे गए साहिब फर्मान कर देने बलहारे जाओं जेते तेरे नाम है किसे नुँ ऐसा दिखाई दिता कि ओ रमया हुआ है जद ऐसा दिखाई दिता तो रसना तो निकले आ राम जद ऐसा किसे नुँ परतीत होया कि संसार दिख रेंदा होया ओ संसार तो परे है तो निरण जन शबद रसना दे आगे ज़िए देखिया के उस देख खिच्ची नहीँ तोरल है करता है परथीत हो या उसदा कोई आकार ही नहीं नहीं है उसदा कोई वजूद ही नहीं है उत एक परम शक्ती है तो रसना दे चों सुवावक नाम निकलेया निरंग कार ती जद ऐसा मैसूस होया कि उत एक अश्चर्ज रूप है ती जड़ा उस दे नेडे जेंद है उस दा अंधकार दूर होके उसनों परकाश मिलद है उसनों चानना मिलद है ता सुवावक शब्द निकलेया वाहे गुरू इसे तरीके नाल बोली दे अधारते मजबां दे अधारते वक वक बनी होई संस्कृती दे अधारते परमात्मा दे वक वक नाम संसार दे प्रगटोय और उदे वक वक रूप दी चर्चा धरम गरंता दे चाहोई इतनी गल सपष्ट है के हर बन्दे कुल द्रिष्टी वक वक है और अपनी द्रिष्टी दे मताबक ही मनुक संसार नूवेख दै निरंकार नूवेख दै एक तश्वी दे के अगां चलांगे एक द्रखत दे थले पंज सत मनुक बिश्णाम कर रहे ने दोपैर दे वक उन्हा देच्चों एक निर्थकार है एक संगीत कार है एक उदासी संत है एक नौजवान है जिड़ा हुने ही किदरे घरों लड़के आया है बड़ा दुखी है बहुत बेचैन है अराम कर रहे इन्हा मनुकां देच्चों एक लकड़दा वपारी है हवा दे तेज ज्छोंके जों द्रखत नाल चूंदे ने द्रखत दिया टैनिया जूल दिया ने जिड़ा निर्थकार सी और निर्थ दी दुनिया देच खो जानता है वो कहिंदा है के मेथों वी ज्यादा एस सुन्दर द्रखत निर्थ कर रहे है इदी शाखां देच कितनी लचक है इदे पत्ते किस धंगनाल चूंदे निर्थ वेख के द्रखत दा और निर्थकार बिस्माद दी दुनिया जखो जानता है उनों द्रखत नचदा हो या परतीद होनता है दूसरा संगीत कार है जद पमण दे तेज जोंके द्रखत नाल सपरश कर देने शाँ शाँ दी आवाज बुलंद हो दीए उस संगीत कार सरगम दी दुनिया जखो जानता है सुरा दी दुनिया जखो जानता है संगीत दी दुनिया जखो जानता है बिसमाद हो जानता है कहिंदा है सिरफ मैं ही नहीं गाउंदा ए द्रख्त भी गाउंदा है गीत संगीत ए दे विच्चों भी निकल दा है निर्ट कारनू ऐसा परतीत होया है द्रख्त नच रहे है पर संगीत कारनू ऐसा परतीत होया है जैसे पत्ते पत्ते देचों संगीत दा जनम हो रहे है उदासीन महात्मा लेटे होया है वो देखदा है द्रखत दी तरफ एक सुका पत्ता तेज हवा दे जोंके नाल तुटके जमीन ते आगिरदा है अख्छा दे छहंजू आगे संत दे और केंदा एक दिन संसार दे द्रखत नालो मैं इस तरह तुट जावाँगा जमें के पत्ता तुटे जमें हुन पत्ते दा जुड़ना इस द्रखत नाल बड़ा ओखा है ते में मरे होई मनुकदा मुड के कुटम सनबंदिया नाल संसार नाल जुड़ना बहुत ओखा है बहुत होगा है हुर बैराग दी दुनिया जखो गया हुर संसार तो उपराम हो गया भै इत्थे ते सारी पत्ते ज़ड़ जान देने इत्थे पत्ते सदीवी द्रखत नाल नहीं रहें दे एक के करके सारे नो जड़ना पहना है इस वास्ते किसे पर्म खोज पारी है लकड़ दा वो इस सोचां दिछ गलतान हो गया कि इस द्रखत नो अगर मैं खरीद लवान इस दिछ इमार्ती लकड़ कितनी निकलेगी इस दिछ जलाओ लकड़ कितनी होवेगी और इस दिछ जिड़ा बाकी दा मलबा है शाखां इस दा कोला बन सकेगा के नहीं मैं किने दा ए द्रखत खरीदा ए कितने दा बिकेगा मैंनो की कुछ बचेगा द्रखत नो वेख के वपार दी दुनिया दिछ खोगे पंजमा जो आराम कर रहे है एक नाजवान है हुने हुने घरों लड़के आया है हवादे तेज जोंके आनाल जद शाखां शाखां नाल टकरंदिया ने पत्ते पत्ते नाल टकरंदे ने खडाक पैदा हुंदा है कहिंदा है जगड़ा ते इत्ते भी शुरू है शाखां शाखां नाल लड़रे ने पत्ते पत्ते ना लड़ रहे हैं सिरुव साधे का अरदेची लड़ाई नहीं एथे द्रखत देची भी बहुत बड़ी लड़ाई है उन जैसी जैसी द्रिश्टी है मनुख्धी वैसी वैसी स्रिश्टी दिखाई दें देग geschे द्रखत एक कोई है पर सारे नो वक्वक रूप करके परतीत हो रहे है सनसार ते एक है लेकिन नजरां वक्वक होन करके नजारे वक्वक दिखाई देने जैसी स्रिष्टी हों दिए जैसी द्रिष्टी हों दिए वैसी ही मनुखदी स्रिष्टी बन जां दिए वकवक सृष्टी करके प्रमात्मान दे अनेका रूप जगत देश पर चलता हुए इसलाम दे इसायत ने उस परीपुरण प्रमात्मानों पिता करके आखे फादर केंदे ने, पिदर केंदे ने समच्चह इसलाम केंदे अज़ डी परम शक्ती है और ओ पिदर है दरसल अगर असी प्रमात्मानों सन्बंधी बनाना चाहिए जैसे को हैवी सड़ा सन्बंधी, गूर, बुन्यादी सन्बंधी है ति कुई सड़े को लो पुछे तुसी प्रमात्मानाल संबंध अस्थापन कीता है पर ओ थोड़ा के हुजियांदा सन्बंधी कौन लगदा है, की लगदा है जैसे नाल चल दे हुए मनुक बारे कोई पुछले वे कौन है ति असी कह दे ये सन्बंधी है पर इदे नाल सवाल दा सही मैने जवाब नहीं मिलदा ओ पुछ सगदा है, सन्बंधी ते है, पर की लगदा है पुत्तर लगदा है, मित्तर लगदा है, पिरा लगदा है दोस्त लगदा है, आया की लगदा है रिष्टे दा जिक्र करना पेंदा है सन्बंधी दा जिक्र करना पेंदा है कैसा सनबंद है सनबंदी चर्चा करनी पेंदिये उजो परम शक्ती है उजो प्रमात्मा है उदे नल संबंद जोड़ना है पर इस सनबंद कैसा होगा क्योंकि मनुकदी दुनिया दे जड़े सनबंद ने उदेच माँ है बाप है, पत्नी है बच्चे ने, बिरा ने, दोस्त ने, पडोसी ने बस एही सनबंद देगे उस परी पूरन प्रमात्मा अनल कैसा सनबंद जोड़ी है तो इसलाम केंदे ने पिता दा संबंद जोड़ो इसायत भी केंदे ये उफादर है प्रार्थना करनगे, प्रेर करनगे प्राम इसायत दी समुच्ची इवादत पिता पुत्तर दे आले दौले खुम दिये एक पुत्तर पे ओदी पूजा कर रहे है एक पुत्तर पिता दी परकरमा कर रहे है एक पुत्तर पिता नो महान जान के उदे गों याचना कर रहे है ए बंदगी ए इबादत इस रिष्टे दोते खड़िये पर होर थोड़ा जया अगां जाये भारत दा पुराना सनातन मत उस दा एक अंग उस परमशक्तिनों प्रमात्मानों मां करके पूजदा है माता करके पूजदा है जिते इसलाम कहिंदा है वो पिता है इसायत कहिंदी ये वो फादर है वो बाप है उत्हे भारत दा एक तब कहिंदा है नहीं वो मा है लहाज़ा माता माता दी चर्चा ते गीत चल देने माता दे बहुत सारे मंदर वी सड़े देश देश मौजूदने जैसे के बैशनो देवी नैना देवी काली देवी सुरस्ती देवी दुरगा देवी इतियादक अनंत देवियां सड़े देश देच इस भावना करके उजागर होईयां के मनुखने मन्या ओ प्रमात्मा माता है मा है तो मा जान के पूजा शुरू होई मा जान के प्रतिष्टा शुरू होई और मा जान के बंदगी परकर्मा अबादत ये सब कुछ अर्चा बंदन चल पे है एक तबके ने इस धंगनाल प्रमात्मा नुमने है अगां चलिए अत्मानाल जो रिष्टा अस्थापन कर देने ओ है महभूब ते महभूब आदा इस वास्ते सब्बे मुसल्मान सूफी कलाम नो पसंद नहीं कर दे मुतस्बी मुसल्माना ने ते सूफिया नो किसे हद तक कतल भी कीता औरंग जेब ने सरमद नो कतल कीता मुल्तान दे मुसल्म हुकमरान ने शमस तबरेज दे पुठी खल लवा देती करीबन करीबन जितने वी सूफी पैदा होए मुतस्बी मुसल्माना दे मार दी शिकार हों दे रहे जैसे के सरमद दी कबर असी जामा मस्जद दे कोल वेक देया इसनो औरंगजेबने कतल कर देता सी इक खल ले ख्यालान दा मालक सूफी कलाम दे अंदर जो रिष्टा प्रमातमा दा मिल दा है ओ है महभूब ते महभूबा दा किसे था ओप्रमातमा नो महभूब बना देने खुद महभूबा बन देने किसे था प्रमात्मानों महभूबा समझ देने खुद महभूब बन देने इस रिष्टे दे आले दौले उना दी बंदगी उना दी अबादत घुम दिये थोड़ा जिया होर अगां चलिये कुछ होर भी संबंद मिल देने भगत कबीर जी महराज ने परीपूरन प्रमात्मानाल जो संबंद जोड़े है ओ है ए कि मैं दासां तू मालक है भगत लोग जिनने भी होएने सड़े रेश देच क्रीबन क्रीबन वो अपने आपनों दास कहें दे रहने प्रमात्मानों मालक कहें दे रहने असी तेरे जर खरीद गुलाम हा कहो कबीर गुलाम घर का जिवाए पामे मार जितने भी पगत होएने सब अपने आपनों गुलाम आखदे रहने दास आखदे रहने तू मालक है असी तेरे गुलाम हा गरस के इना रिश्ते आंदे आले दौले परीपूर्ण प्रमातमा दा सन्बंद चल दा रहे कुछ ऐसे भी भगत होए जिना ने कह देता तू राजा है असी तेरी परजा ए प्रमातमा तू राजा है राजा जान के उस दी पूजा होई और नहे कलंक राजा करके आख्या तू निश कलंक राजा है, तेरे ते कोई कलंक ने, तू राजा है, असी तेरी रईयत हाँ, असी तेरी परजा हाँ, तो बंदगी कर देने, इबादत कर देने, इस धंग नाल जैसे कोई परजा, राजा देगों, सजदा कर रही होए, बंदगी कर रही होए कुछ ऐसे भी महापुर्ष होए ने जिनने रिष्टा जोड़ेया बै तुम गुरु है असी तेरे शिष तुम गुरु है समगर संसार नू चानना देन वाल है प्रकाश देन वाल है असी तेरे शिष तो शिष जान के ते उनु गुरु समझ के ए सनबंद जोड़ेया गया बंदगी द्वारा प्रस्तिष द्वारा कुछ ऐसे भी ने जिनने सनबंद जोड़ेया उस परी पूर्ण प्रमात्मा देनाल मित्र ता दा तुम भई सड़ा मित्र है तुम सड़ा दोस्त है वक वक रिष्टियां देते समचे संसार देच वक वक मजब ते संपरदावा मौजूद ने जैसे के मैं अर्ज कर चुके हैं के इसलाम ते इसायत दा रिष्टा प्यो पुत्तर दे रिष्टे दे खड़ा है सनातन मत दे एक धड़े दा प्रमात्मान दा रिष्टा माहां ते पुत्तर दा रिष्टा सूफियां दा रिष्टा महभूब ते महभूबा दा रिष्टा और भगता दा जो बहुत तादाद दे सड़े देश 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 पैदा होए दास ते मालक दा रिष्टा तु मालक हैं असी तेरे गुलाम हैं असी तेरे दास इना देचों मीरावी है जो थाँ थाँ थे अपने आपनों दासी कें दिये गुलाम कें दिये तु मालक है माने चाकर राखो चाकर राखो चाकर राखो जी ए गीत मीरादा बड़ा पर चलता है ए प्रभू मेनों चाकर रखले गुलाम रख ले, दास रख ले, तु मालक हैं, मालक हैं, मैं तेरी चाक्र है गरस के समुच्चा भगती जीवन, दास ते मालक दे रिष्टे दे, आले दौले गुमदा है कुछ ऐसे भी ने, जो केंदन तू सड़ा मित्र है चींदा परसिद संत लाउट से, तो केंदा है इश्वर, जिस धातू तो तू बढ़े है उसे धातू तो मेरा जनम है, फर्ग सिर्फ एए, तू पहले हैं, अनादी हैं, मैं बात दे चाहां एक कुई धातू, एक कुई अन्सोन करके, तू मेरा वड़ा भिरा है, मैं छोटा तो भराता दे रिष्टे दे आले दौले, लाउट से दी बंदगी घुम दिए, लाउट से दी अबादत घुम दिए वक्वक संसार दे भगताने संताने, रिष्टे परी पूरन परमातमा दे नाल वक्वक अस्थापन कीते ने गुरुगन साब जी महराज दी बाणी दा अधेन करिये, ते साहिब गुरुनानिक देव जी महराज तो पुछिये, के ओ अकाल पुरुख थवड़ा की लगदा, परमातमा दे नाल तुसी केडा रिष्टा अस्थापन कीता, तो बाणी परन तो पता चलदा, एक रिष्टा गुरुनानिक ने नहीं मनेया, बलके सारे ही रिष्टे परिपूर्ण प्रमातमा देच निरूपन कर देते ने, उन्हां दा फर्मान है, तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा बंधप, तू मेरा भराता, तू मेरा राखा, सब नहीं थाई, तांबो के आ, काडा जी विग्यानक तत्वी सड़े सामने हैं अगर किसे बच्चे दी मां होवे ते प्यो ना होवे उएसा से कम तरीदा शिकार हो जनता है और उसनों जगत यतीम केन लग पेंदा है प्यो यह कोई नहीं मां है ते जी हुन प्यो होवे ते मां ना होवे ऐसा बच्चा ममता ते प्यार तो वांजा रह जाता है जीवन दी परवरिश देचे काफी खामिया रह जाती है और इस गलनों हुन मनों विग्यानियाने मन ले है के जिस बच्चे नों मां दी ममता नहीं मिली बड़ा होके एक टोर होवेगा एस सख्द दिल्दा होवेगा एकल वक्री है के उस दे पुरूबले सनसकार कुछ पवित्तर होवन ते उस दे अंदर कॉमलता बणी रह एकल वक्री है वरना मां दी ममता अगर नहीं मिली प्यार अगर नहीं मिलेया तो बच्चे दा हिर्दा कठोर हो जाएगा सख्ट हो जाएगा मां दी लोड है पिता दी लोड है उन्हों मां होवे बाप होवे पर पराना होवे बड़ी काट मैसूस हो दिए भरानूते आगदे ने एते बामा है एते सड़ियां बामाने उन माँ बाप थे होए पर पर आ ना ओवे तां बहुत वड़ी घाट मैसूस हों दिए बहुत वड़ी घाट पर आ होए माँ बाप भी होएं पर दोस्त ना ओवे मित्र ना ओवे जिनु बंदा राज दी गल दसके क्योंके कुछ ऐसे भी राज हों देने व्यक्ति गत जो बंदा मानों नहीं दस सकदा प्योनों नहीं दस सकदा पिर आनों भी नहीं कह सकदा उस सिर्फ मित्तर नहीं कह सकदा दोस्त नहीं कह सकदा तो गुरुनानिक देव जी महराज उस परी पूरन प्रमातमानों दोस्त भी क्योंके जिड़ी गल मेरे अंदर गुजी है ये अकाल पुरकों में तेरे एक गों प्रगट करनी है इस ढंगनाल जैसे कि मित्र दे एक गों करदा है गुरुगन साथ जी महराई देच मित्र तादा रिष्टा भी मौजूद है साहिब केंदे ने सुन यार हमारे सजण एक करों बेनंती यार तिस मोहन लाल पे यारे के हों फिरों को जन्ती सैव उस पर्म शक्तिनों यार केंदेने तू सका है साड़ा तू मित्र है साड़ा तू यार है साड़ा असी तैथों कोई गल छुपा के नहीं रखने और छुपा के रख भी नहीं सकते तेरे अगों सब कुछ प्रगट कर देना है पर तू निरा यार नहीं तू ते ब्राता भी है जैसे रण में सका ब्रात तू साड़ी बामा है निरी तू साड़ीयां बामा ही नहीं रक्षा करनवासते बलके तू पिता है ते पिता दी सोचनी ऐ यहुं दीए बच्चछा अजीम बने तू सानू महान बनान दी भी सोच दै तू निरा पिता नहीं तू मामी है ममता ते तों डुल डुल के पेंदी तेरा पियार समगर जीवन दे बरस दा तु सारेया नाल प्यार पाना अगाउं चलिए साहिब गुरुनानिक देव जी महराज दी बानी महभूब ते महभूबा दे रिष्टे नो भी जुटलां दी नहीं नजर अंदाज नहीं कर दी गुरुनानिक देव जी महराज ने ऐसा सनबंद भी परमातमा दे नाल जोड़े है वडहन सरागदा एक शबद मैं आप जी दे समक्ष बेट कराँ मौरी रुन जुन लाया भेने सामन आया तेरे मुंद कटारे जेवडा तिन लोबी लोब लुबाया तेरे दरसन विच्टों खनिये मन्या तेरे नाम विटों कुर्बानों जा तू तामे मान किया है तुद बिन केहा मेरा मानों चूड़ा भन पलंगसें मुंदे सनबा ही सनबाहा एते वेश करेंदिये मुंदे सौरा तो अवराहा ना मनियार ना चूड़ियां ना से वंगणियां जो शेह कंठ ना लगियां जलन से बाहरियां इस शवद दिच जिस रिष्टे दा जिकर है उते उही सनबंद मेरे पात्षा अस्थापन कर रहे ने जो सूफियां ने ईश्वर देनाल अस्थापन की तक दरसल मा बाप होवन भरावी होवे दोस्त भी होवन पती ना होवे पत्नी ना होवे तो एक बहुत बड़ी घाट प्रवार दिच मैसूस हों दिए ए रिष्टा भी परीपूरण प्रमात्मा देनाल सद्गुर्देव जी महराज ने जोड़े फिर गुर्बानी उस परम शक्तिन गुरु भी कहें दिए गुरु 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 कर्मन मौर गुरु बिना मैं ना ही हो तुम गुरु है आद अंत एक ए अवतारा सोई गुरु समझेो हमारा तुम सड़ा गुरु है असी तैथों प्रेरना लेन वाले तुम समगर जीवन ग्यान दान देन वाले सारे जगत नू चानना देन वाले जित्थे साहव गुरु गुरु नानिक देव जी महराज गुरु गुविन सिंग जी महराज उस देनल गुरु ते शिष्दा रिष्टा जोड़ देने उत्थे गुरु बानी उसनू राजावी कें दिये को हर समान नहीं राजा ए भूपत सब दिवस चार के जूटे करत दिवा जा ए परी पूरन प्रमातमा तेरे समान कोई होर राजा नहीं है तेरे समान कोई होर पिता नहीं है तेरे समान कोई होर मा नहीं है तेरे समान कोई होर महान मालक नहीं हो सकता सारी जगत दे रिष्टे गुरुनानिक देवजी महराज ने परमातमा देच निरूपन कीते ने बाईसा भाई गुर्दास जीदा कतन है कि जिनने साडे सनबंध ने इना सनबंधा देचों ही परमातमा दी जलक वेखनी है मान दे अंदर डुल रही ममता नू परमातमा दी दित्ती हुई ममता समझना है पिता दा दित्ता वया प्यार ऐसा समझना है कि परमातमा ही ये प्यार दे रिया है इश्वर ही एप्यार दे रहे है मानों ठुकरा के पितादा दिल तोड़ के अगर कोई बंदा तीर थां ते भर्मन करे दान करे पुन करे भाई साब भाई गुर्दासी ने इसनों कोई महानता नहीं दिती आप कहें देने मापयो परहर सुने बेद भेद न जाने कथा कहानी मापयो परहर करे तीर थे 68 तीर थे घुमन मानी मांदा दिल तोड़ के प्योदी ब्यदभी करके अगर कोई बंदा कथा सुनन वास्ते जाए पाई साब के दिन कथा दे भेद नो नहीं समझ सतेगा ये ते पुल गया ये जो मां तेनों मिली है ये मां नहीं ये प्रमात्मा ही मां दे रूपच तेनों मिले है प्रमात्मा ही ममता लुटा रहे है प्रमात्मा ही प्यार दे रहे है अगर प्रमात्मा ने प्यार देना है ममता करनी है तो किस रूपच करे है प्रमात्माने हमदर्दी जतानी हैं तो किस रूप दे जतावे प्रमात्माने हमदर्दी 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 जतावे आठशट तीर थे घुमन वानी ते हुने ऐसा हुए के माता दे तन दे कपड़े नाउं पिता दे पैराँ दी जुत्ती नाउं ते ये बहुत वड़ा दानी बढ़ियां फिरे पाई साब केंदने मां प्यों पर हर करे दान बे इमान अगयान परानी मानों ठुकराके प्योदियां जरूरतानों ठुकराके जिड़ा बहुत वड़ा दानी बढ़न दी कोशिश कर रहे हैं पाई साब केंदने परले दर्जे दा अगयानी पुरुश है और बे इमान बंदा ह कारण की के इना तमाम रिष्टियां देचों ही ते प्रमात्मा दा रिष्टा लबना सी ईश्वर दा रिष्टा लबना सी ऐस वास्ते सडे देश देच कोशिश कीती गई के पहले घर नू मंदर बनाया जाए घर मंदर घर घर अंदर धरम साल होवे की इर्तन सदा वस हुआ घर नो ही मंदर बनाने हैं तो घर मंदर तां बन सकदा है के मां देच प्रमात्मा दी जलक मिले पिता देच प्रमात्मा दा सुरूप दिखाई देवे भिरामा देच अकाल पुरुख दी हमदर दी दिखाई देवे मितना देच प्रमात्मा दी नेड दिखाई देवे और पत्नी देच प्रमात्मा दी पत ते शवकत दिखाई देवे तांई घर मंदर बन सकदा है बड़ी कोशिश की ती सड़े देश दे रिशी मुनी अने कि जड़ी पतनी है एपती नू प्रमात्मा आखे ती जो पती है एपतनी नू देवी आखे उन एक नू देवी दिखाई देवे ती एक नू प्रमात्मा दिखाई देवे घर ते मंदरी बन गया आखर मंदर दिछ की होंदा देवते होंदे ने देवियां होंदियां ने पती नूँ पतनी देवी दिखाई देवे और पतनी नूँ पती देवता दिखाई देवे एक प्रमात्मा करके बुलावे एक देवी करके बुलावे घर मंदर बन गया पर जे इस तो उल्ट गल होवे पती पत्नी नू भूत दिखाई दे वे आर पत्नी पती नू डायन दिखाई दे वे घर ते नरक बन गया और किड़े नरक देज़ जाना है घर ही दुखा Anda अख़ाड़ा बन गया घर नूं मंदर बनान दी प्राचीन समय तो एक कोशिष सी परमातमा पहले घरड़ दिखाई देवे ताँनों ही बार दिखाई दे सकेगा जेनूं घरड़ नहीं दिखाई दिता उनों बार कस तरह दिखाई देवेगा तमाम रिष्टेयां देचों प्रमातमा दी जलक वेखनी है इस तरह दी कोशिश भारत दे रिशी मुनिया ने कीती और जोर देता कुझ रस्ते देचों भी मनुख लंगदा जारे आवे ता राम राम बुला देना सत्स्री अकाल बुला देना अजनबी नुई ते जद एक दूजे देंदर प्रमातमा ही दिखाई दे रहे है ते जूट किस देगों बोलना तोखा किस नुँ देना बहुत गहरी सब्विता सड़े देश देच पनपी सी जो पश्चमी सब्विता ने किसे हद तक बरबाद कर देती इस वास्ते हुन जे स्वेरे दे वकत दो मनुखां दा मिलाप हो जाया वो गुड मोरनं कर चड़ देन शामन गुड एवनिं कहें देने गुड नाइट कहें देने पर कौन पुछे इस देच कोई धारमकता नहीं है इस देच कोई रब्बी रस नहीं है और देच कोई हकीकी अनंद नहीं है इस देच कोई परमातमा दी जलक नहीं है हे मनुख तूस परम शक्तिनों अजनबी देच भी देख राही देच भी देख परवार देच भी देख संसार देच भी देख ताहें तूस परमातमा नों हर पेलू दिछ देख सकेंगा, हर पासें देख सकेंगा, साहिव श्री गुरुनानिक देव जी महराइदा एक अतन, कि प्रमातमांदा एक रूप ने, किदरे तेनों मां दे रूप पेच मिले है, किदरे तेनों पिता दे रूप पेच मिले है, किदरे तेनों मितना दे रूपच मिले है और रस्ते दिछ कोई अजनबी जा रहे है एवी अजनबी नहीं एदे अंदर भी राम दी जलक नुवे खन दी कोशिश कर एदे अंदर भी खुदा दी जलक नुवे खन दी कोशिश कर इस वास्ते इसलाम दे अंदर वी ए रिवाज पर चल सी सलाम अलेकम सलाम है सजदा है नमस्कार है उस अल्ला नूँ उस प्रमातमन बहुत कीमती ए गल्नासन समेदि धारा ने खो देतिया ने बरबाद कर देतिया ने इस वास्ते घर दा मंदर बनना आउखा हो गया है तो जे घर मंदर नहीं बनेया तो संसार दा मंदर दिखाई देना बड़ा आउखा है बहुत आउखा है जे घर मंदर बन गया है तो फिर समुच्चा संसार भी मंदर बन जाएगा और समुझ चे संसार देंदर निरंकार दिखाई देगा अनेका रूपाँ देच अनेका कला देच साहँ गुरगोविन सिंग जी महराईदा एसा ही कहना से के समुब्रे मंद दी अनेकता देचों एकनू वेखना है और उसे ही एकनू अनेकता देच निरूपन कर देना है समगर दिश्टी ऐ मनुख अपने अंदर पैदा कर ताके प्रमात्मा दे तमाम रूप सारे रूप तेरे सामने प्रगठ हो जान और उस दे हैन वी अनेका रूप अनक रूप तेरे नाराएना है नाराएन तेरे अनेका रूपने तो बक्षिश कर तेरे सारे रूप साड़े सामने प्रगठ हो ताके तेरे सारे रूपां दी जलक असी वेख सकीए ते सारे रूपानों असी सजदा कर सकीए सारे सारे रूप लो वेक के असी अनंदमान सक्ये.